ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है मीन राशी वालो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 12 अगस्त से 31 अगस्त याने कि इन पूरे 20 दिनों के आपी राशी के महराशी फल के बारे में कि ग्रहन अक्षत्रों के इसाब से आपके लिए 12 अगस्त से 31 अगस्त याने कि इन 20 दिनों का जो समय है वे समय कैसा रहने वाला है इन 20 दिनों में आपको किन-किन चीज़ों से फायदा होगा किन-किन चीज़ों से आपको साफधान रहना होगा साथ इसाथ इन 20 दिनों में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पवण और सटीक जानकारी से वीडियो में आपको तेने वाले हैं वीडियो बहुत महत पुर्ण हैं सुरू से अन्त तक वीडियो को आप पूरा देखें बिलकुल भी वीडियो को आप मिस ना करें या दोस्तों वीडियो का केश शुरू करें सबसे पहले तो आपसे रिक्वेस्ट करते हैं भगवान शनिदेव के सच्च बक्त वीडियो को लाइक करें सब से पहले और सच्च दिल से कमेंट स्बूक्स में जैज शनिदेव अवशे लिखें जिससे भगवान शनिदेव के किरपा आपके और आपके परिवार के उपर सदैव बनी रही चली दोस्तों बात करते हैं किस प्रकार रहेगा आपकी राशी वालों के लिए 12 अगस्त से 31 अगस्त याने की इन 20 दिनों का यह महत्पपून समय दोस्तों यह समय आप अपने वहवार तथा म्रदु भासिता द्वारा खराब संबंदों को सुधार ने में सफल रहेंगे आपकी सकारात्मक सोच जैसे भाग्य की अपेक्षा कर्म पर विश्वास करना आपके लिए श्वाबाविक ही उत्तम परिस्तितियां उत्पन करेगी घर में कोई धर्मिक आयोजन भी हो सकता है दोस्तों यह समय पिछले कुछ समय से चली आ रही बादाओं को दूर करने में आप सफल रहेंगे जिससे आप में आत्म संतुष्टी का भाववी रहेगा राजनितिक वे सामाजिक गतिविदियों में विसेस योगदान रहेगा एक खास मुकाम भी आपको इस समय हासिल होगा समय मान वे प्रतिश्टा वर्दक है धर्म कर्म वे आध्यत्मिक कार्रो के प्रती रुची रहेगी वे विसे धर वे दुनियादारी के बीच बहतरीन संतुलन बना कर रखेंगे दोस्तो यह समय उधार दिये हुए किसी पैसे का कुछ हिस्सा आपको वापस मिल सकता है अपनी दिन चरिया को विविस्तित रखते हुए अपनी विसेस प्रतिबा को जागरित करने में समय व्यतीत होगा विसेस कर ग्रहनियां स्वैम को साबित करने में सफल रहेंगी विध्यार्तियों को अपनी परिक्षा में सफल ताहसिल होगी बड़े वुजुर्गों का इसने और आशिरवाद आप पर सदे बना रहेगा किसी जवतमंद मित्र की मदद करने से मन में खुसी रहेगी दोस्तो अपने उसुलों वे सिद्धांतों के साथ किसी भी तरह का समझोता ना करना आपको मजबूत बना कर रहेगा दोस्तो यह समय अपनी समझबूज वे बुद्धी मता के दुआरा अपने कारों को सुचारों रूप से संपन करने में आप सफल रहेंगे कार को योजनाबद तरीके से करना आपको विसेश सफलता प्रदान करेगा घर में मित्रो या महमानों का आगमन होगा तथा सभी सदस्य से आप से मेल जोल का लुप्त उठाएंगे दोस्तो साती सात इस समय कभी कभी आपका मनमोजी स्वभाब दूसरों के लिए परिशानी का कारन बन सकता है घर में परिवारिक सदस्यों के साथ किसी छोटी सी बात को लेकर गलत फैमी उत्पन हो सकती है जिसकी वज़े से किसी बहरी व्यक्ती का हस्त छेप हो सकता है दोस्तो यह समय ध्यान रखिये कि कोई अपना ही नजदी की मित्र धोका या फिर ठगी कर सकता है युवा वर्ग की अपने केरियर के प्रती लापरवाही भविस्य के लिए नुकसान दैक रहेगी इसलिए सावधानी रखना आपके लिए अतियावशक है दोस्तो यह समय किसी नजदी की मित्र की नकारात्मक गती विदी से आपको आगात या फिर धक्का लग सकता है गाड़ी या मकान संबंदित कागजाद आप बहुती समाल कर रखे दोस्तो कभी कभी किसी विशेश विशे को गहराई से जानने की इक्षा आपको अपने लक्षे से भटका सकती है थोड़ा सावधान रहें परंतु जादा आत्मकेंद्रित होने से इसका नकारत्मक असर आपके व्यक्तिकत तथा परिवारिक जीवन पर पढ़ सकता है किसी धार्मिक उतसव में गरत फहमी की वज़े से किसी के साथ कहा सुनी हो सकती है इसलिए अपने वहवार को सैयमित बना कर रखना आपके लिए अति आवशक है दोस्तो यह समय अपने भाई भेनों के साथ संबंद मधुर बना कर रखें तो कि किसी प्रकार की कहा सुनी हो सकती है विद्यार्तियों का ध्यान अपनी पढ़ाई से भटक कर व्यर्थ के कारों में लग सकता है जिससे कोर्स पूरा करने में दिक्कत आ सकती है विद्यार्ति लोग अपनी पढ़ाई के प्रती किसी प्रकार का समझोता ना करें अन्यता रिजल्ट खराब हो सकता है अपने स्वयभाब को सहज वे संतुलित बना कर रखें क्योंकि गुस्से से परस्तितियां और अधिक बिगड़ सकती हैं कानूनी काम में भी आप ना उल्जें साफधान रहें दोस्तो बात करें लव लाइफ के नजरिये से तो यह समय पती पतनी के बीच एहम का टकराव हो सकता है परंतु समय रहते आप नकारत्मक परस्तियों को काबू में पा लेंगे जिससे पती पतनी में नजदी कियां बढ़ेंगी विवा संबंदित कारों में वेस्थता भी बनी रहेगी दोस्तो साथिसाथ अत्यादिक वेस्थता के कारण परिवार पर आप ध्यान नहीं दे पाएंगे परंतु जीवन साती का सयोग परिवारिक वातावरण को उचित बना कर रखेगा पती पत्नी के आपसी संबंद अच्छे रहेंगे प्रेम संबंदों में भी प्रेगड़त आएगी दोस्तो बात अगर आपके वेवेशाय और केरियर की करें तो इस समय आपकी कोई ऐसी बात उजागर हो सकती है जिससे आप गोपनिय रखना चाते थे वेवेशाय क कार रहें अभी लंबित ही रहेंगे नौकरी पेसा लोगों को भी आफिस से संबंदित कोई भी नजदी की यात्रा करनी पड़ सकती है जिससे आपको अधिक लाब पहुँश सकता है गर छित्र में किसी विशेश व्यक्ति से मुलाकात आपकी तरक्की वेजीत के लिए सहिक रहेगी नौकरी में अपने टार्गेट को पाने में आपको कामिया भी भी हासिल होगी दोस्तो किसी के साथ शाजेदारी करते समय नुकसान फायदे की इस्तितियों पर भी अवज से विचार विमर्स करें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो साथ यस साथ इस समय किसी प्रिक्टार की व्यवसाइक प्रतिस परदा में आपकी हार हो सकती है परन्तु इस तनाव को आप अपने उपर हावी होने ना दें तता धहरे पूरवक अपने अन्य कारों के प्रती समर्पित रहें अवश्य ही आपको सफलता प्राप्त होगी नौकरी में प्रोमोशन या फिर ट्रांसफर के आप के लिए योग बन रहे हैं दोस्तो यह समय कर्यचित्र में कारों के बीच बीच में कुछ रुकावटे आ सकती हैं जिनकी वज़े से ओडर आदी पूरा करने में विलंब हो सकता हैं करमचारियों की गतिविदियों को आप नजर अंदाज ना करें वे लोग किसी प्रकार की राजनिती उत्पन कर सकते हैं सावधान रहें दोस्तो साथ यह समय मसीनरी वे तेल संबंदित वेवसाय भरपूर मुनाफिक कमाने की इस्तिती में हैं इसलिए पूरा ध्यान अपने काम पर ही कैंदृत रखें परन्तु हर काम में पेपर संबंदित कारों को पूरी तरह वेवस्तित रखना आपके लिए अति आवशक हैं किसी प्रकार की इंक्वारी आदी बैठ सकती हैं सावधान रहें दोस्तो साती सात खान पान से संबंदित व्यवसाएं धीरे धीरे व्यवस्तित होंगे अपने काम की क्वालिटी में और अधिक सुधार लाने की आपको आवशकता है जो आपके लिए बहुती फैदेबंद साबित होगा दोस्तो बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय आपका स्वास्थ उत्तम रहेगा किसी प्रकार की चिंता आप ना करें वाहन या मसीन संबंदित उपकरणों का सावधानी पूरुवक आप उपियोग करें क्योंकि किसी प्रकार की चोट या फिर एक्सिडेंट की आशंका बन रही हैं। दोस्तो साथी साथ यूरीन इनफेक्शन जैसी समस्या उत्पन हो सकती हैं। तरल परधारतों का अथिक से अधिक आप सेवन करें। गलत खान पान की वज़े से गैस वे पेट खराब होने जैसी समस्या उत्पन हो सकती है प्रकर्तिक चीजों को अधिक से अधिक सेवन मिलाएं जो आपके स्वास्त के लिए बहुती अच्छा रहेगा